हेलो बच्चों ये क्वेशन है जेही में 23 का 10 अप्रिल शिफ्ट 2 शिफ्ट 1 का है जीनर डायोड और पावर रेटिंग 1.6 वाट यहाप एक जीनर डायोड है बच्चों जिसका पावर रेटिंग 1.6 वाट है इस तो भी यूज़ आज वोल्टेज रेगुलेटर वोल्टेज जैसे कि आप जिनर डायोड जानते होंगे कि जिनर डायोड वोल्टेज को रेगुलेट करता है मतलब अपने एक्रॉस ये फिक्स कर देगा कि इन दोनों एक्रॉस जो इसका वोल्टेज रेटिंग है जैसे के एट वोल्ट अब वोल्ट ही हमेशा रहेगा चाहे तुम लगया बच्छों कि इसका ब्रेकडाउन वोल्टेज एट है एंड इट है टू रेगुलेट वोल्टेज फ्लक्चुएटिंग बिट्विन 3 वोल्ट एंड 10 वोल्ट दे वैल्यू अब रिजिस्टेंस आर यह आरेट लिखा है बाई मिस्टेक प्रेंटिंग है यह एक्रॉस यह में आर है ठीक है फॉर दे सेफ ऑपरेशन ऑफ डायोड विल भी फॉर दे सेफ ऑपरेशन ऑफ डायोड अच्छे से काम करें उसके लिए तो जब इसका इसके पास यह बोल रहा है कि मैं मैं 8 वोल्ट मैक्सिम ऑपरेट कर सकता हूं और आप 3 वोल्ट देंगे तो कोई प पावर अक्रोस पावर अक्रोस डायोड इस इक्वल टू 1.6 वोल्ट इस अक्रोस तो वोल्ट इस अक्रोस डायोड यह भी बच्चों में दिया हुआ 8 वोल्ट तो इससे आप P is equal to V I करके I find कर सकते हैं तो यह अगर P by V पावर कितना है 1.6 V कितना है 8 तो 0.2 Ampere तो 0.2 Ampere का यहाँ पर अपने को current मिलेगा ठीक है तो इसका मतलब कि इसके अंदर maximum जो current जा सकता हूँ 0.2 Ampere तो अब अगर हम लोग इस diode के cross बच्चों इस input के cross अगर हम 10 वोल्ट देते हैं तो उसमें से 8 वोल्ट तो यह consume कर जाएगा यह तो always fix हो गया तो इसका मतलब out of 10 अगर ऐसे है circuit तो out of 10 अगर यह 8 ले लेगा तो यह कितना voltage? voltage 2 वोल्ट consume करेगा तो वहां से अपने को मालूम हो गया current हम लोग को मालूम हो गया कि 0.2 Ampere current flow करेगा तो अब हम लोग यह बोल सकते हैं यहां पर कि V is equal to IR okay voltage 2 volt क्योंकि maximum 10 की बात करो 10 अब 8 maximum 10 volt अप्लाई कर सकते ना हम लोग अब 8 से नीचे में तो कोई परशान ही नहीं हो तो diode अच्छे से काम करेगा बच्चों ठेक है यह 0.2 और यह resistance तो देखिए R is equal to क्या आएगा 2 volt upon 0.2 that that is 10 ohm तो यहां जो resistance आम लोग के पास है रुच्छों वो 10 ohm है यह 10 ohm का आपने पास resistance तिक अप्सों नमबर B